Hello students, most welcome. आज के इस लाइव सेशन में हम लेके आ गए हैं आपके लिए CELL BIOLOGY का नेक्स्ट टॉपिक। चलते हैं आज देखते हैं इसी CELL BIOLOGY के न्यूक्लियस के टॉपिक को डील कर रहे थे। हमने दो पार्ट को देखा था। पहले टॉपिक में हमने न्यूक्लियस के बारे में बात किया था यूनिट नंबर थर्ड में, और दूसरे टॉपिक में हमने बात किया था और न्यूक्लियोप्लाज्म के बारे में। आज हम बात करेंगे तीसरे टॉपिक में, यानी यहाँ पे हम बात करेंगे क्रोमेटिन के बारे में कि आखिरकार क्रोमेटिन क्या है, कैसे बने होते हैं, इसकी डिस्कवरी कैसे हुई और बाकी जो फला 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 करके और उसमें हेडिंग्स होंगे उनके बारे में देखा जाएगा। तो चलते हैं, देखते हैं कि आखिरकार क्रोमेटिन क्या है, कैसे बने होते हैं। ठीक, इसके बाद हम टाइप ऑफ क्रोमेटिन और बाकी स्ट्रक्चर्स को पढ़ेंगे, पैकेजिंग पढ़ेंगे क्रोमोसोम के बारे में, तो आपको डिटेल करने की कोशिश करेंगे। लेकिन यहाँ पे हम आपके लिए लेके आ गए हैं नया टॉपिक जिसका नाम है क्रोमेटिन। तो चलते हैं, नोट्स बनाने के लिए सभी बच्चे तैयार हो जाइए। अपने ग्रुप के जितने भी स्टूडेंट्स हो आप उन्हें बता दीजिए कि क्रोमेटिन का क्लास चल रहा है और ये है क्लास नंबर आपका 26, तो 25 होगा, ठीक। तो ये आपका क्लास नंबर हो जाएगा 25। जितने भी बच्चे नए हैं उनको लिए ध्यान दें कि क्रोमेटिन जो है वो क्लास नंबर यहाँ से आ जाएगा। हमारे पास 24 हो गया था, 25 पढ़ रहे हैं। किसका पढ़ रहे हैं बेटा? ये है हमारा जो क्लास है वो स्पेशली CELL BIOLOGY का है। किसका है? CELL BIOLOGY की बात कर रहे हैं कि CELL BIOLOGY का ये आपका क्लास चल रहा है, उसका ये चल रहा है यूनिट नंबर थर्ड। क्या चल रहा है? यूनिट नंबर थर्ड चल रहा है। तो जो नए बच्चे हैं उनके लिए ध्यान दे दें कि इसके पहले के 24 क्लास आपको देखने को मिल जाएंगे आपके यूट्यूब चैनल VNR Classes के प्लेलिस्ट में। जो बच्चे नए हैं वो प्लेलिस्ट को चेक करके पुराने के सारे Classes को सही तरीके से कवर कर लेंगे। तो चले सभी को गुड इवनिंग बेटा, जल्दी से आ जाओ ताकि हम लोग Classes को स्टार्ट कर पाए। जल्दी से सभी बच्चे आ जाओ ताकि हम लोग क्लास स्टार्ट कर पाए। मोस्ट वेलकम है आज के इस क्लास में। आज के इस क्लास में आप सभी का मोस्ट वेलकम है। हम बात करेंगे क्रोमेटिन के बारे में। हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। हेलो सभी को, आ, सोनू ओके, कैसे हैं सर? हम तो बढ़िया हैं। और सभी लोग वीडियो को शेयर कर दो अपने अपने ग्रुप में। सभी स्टूडेंट वीडियो को शेयर कर दो अपने अपने ग्रुप में ताकि जो बच्चे अभी लेट का आ रहे हैं उनको ये बेनिफिट हो सके और वो बच्चे जुड़ पाएं। जो स्टूडेंट्स अभी नए आए हैं वो सारे बच्चे, ओके सोनी भी आ गए, सभी बच्चे आ रहे हैं। सभी बच्चे जल्दी से आइए। खुशी, अभिराज, रूबी राज, ओके बेटा सब बच्चे आ गए। चले आगे।
हेलो सूर्यांशु, ओके बेटा आ गए आप भी। हेलो सर, ओके बेटा सूर्यांशु बोलो, पढ़ाई लिखाई चल रही है, आप नोट्स बनाने के लिए तैयार हो जाइएगा। हम टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं। जय हिंद बेटा, जय हिंद सभी को। आज हम टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं क्रोमेटिन। क्रोमेटिन एक पावरफुल क्लास होने वाला है। क्या होने वाला है? पावरफुल क्लास होने वाला है। इस पावरफुल क्लास में हम आपके लिए कंप्लीट करने वाले हैं नए टॉपिक को। तो आ जाओ सब बच्चे, ये है मेरा एंड्रॉयड एप्लीकेशन। यदि आपको मेरे सारे नोट्स और पीडीएफ और सारे वीडियो लेक्चर रिकॉर्डेड फॉर्म में चाहिए एक साल के पूरे सब्सक्रिप्शन के साथ, तो आपको ऐप को डाउनलोड करना पड़ेगा। जितने बच्चे ऐप अभी वीडियो देख रहे हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है ऐप का, वहां से एप्लीकेशन डाउनलोड करके यदि वो चाहते हैं तो कोर्स ले सकते हैं, नहीं तो मैं ऑलरेडी फ्री यहाँ पे पढ़ा रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक, क्या हाल है सर? मेरा सही है बेटा, मेरा हाल एकदम परफेक्ट है, बस अपना आप लोग ध्यान रखो। अब बात करते हैं क्रोमेटिन। किसकी बात करते हैं? क्रोमेटिन के बारे में। तो हेड डाल लीजिएगा परिचय, आप फिर डालेंगे इंट्रोडक्शन। क्रोमेटिन एक पॉइंट्स है, इसमें आप डालिएगा परिचय, कि आखिरकार परिचय क्या है। ओके, आगे बढ़ा जाए, परिचय। ठीक, चलो बेटा बात करते हैं परिचय की। तो सबसे पहले परिचय में बात करेंगे कि the term chromatin, क्या जो शब्द क्रोमेटिन है या क्रोमेटिन शब्द को पहली बार first considered by Fleming in eighty nine seventy nine, यानी क्रोमेटिन शब्द को पहली बार फ्लेमिंग ने अठारह सौ उन्यासी ईस्वी में क्या किया था, यूज किया था। तो एक चीज आप ध्यान रखिएगा, सबसे पहले फ्लेमिंग के बारे में बात करेंगे तो फ्लेमिंग को ध्यान दीजिएगा। फ्लेमिंग क्या है? फ्लेमिंग एक ऐसे साइंटिस्ट हैं जो पहली बार क्रोमेटिन टर्म को डिस्कवर्ड किए थे। क्या किए थे? क्रोमेटिन वर्ड को डिस्कवर्ड किए थे। तो ये बात बेटा आप याद रखिएगा, इसको आईएमपी कर लीजिएगा कि क्रोमेटिन शब्द जो था, क्रोमेटिन वर्ड था, इसको सबसे पहले अठारह सौ उन्यासी ईस्वी में फ्लेमिंग ने क्या किया था, प्रपोज किया था। ये बात आप याद रखेंगे। आगे बात कर रहा है कि the chromatin, यानी जो ये क्रोमेटिन होता है, क्या chromatin occurs in interphase non dividing nucleus is fine filaments the chromatin fibres. इनके कहने का मतलब है कि एक इंटरफेज, क्या एक इंटरफेज के न्यूक्लियस के अंदर, क्या एक इंटरफेज के न्यूक्लियस के अंदर आपको क्रोमेटिन एक फाइबर्स के रूप में देखने के लिए मिल जाता है। तो आप ध्यान दीजिएगा, जब सेल डिवीजन होता है, क्या होता है बेटा, जब सेल डिवीजन होता है, सेल डिवीजन का जो पहला फेज होता है जिसको बोलते हैं इंटरफेज, क्या बोलते हैं, सेल डिवीजन के पहले फेज को हम लोग बोलते हैं इंटरफेज। इंटरफेज के स्थिति में जो हमारा न्यूक्लियस होता है, जो केंद्रक होता है, ठीक, जिसको पूर्वावस्था कहते हैं आप लोग, क्या बोलते हैं बेटा, पूर्वावस्था। तो पूर्वावस्था जो होता है उसके इंटरफेज उसी को बोलते हैं। तो केंद्रक के डिवीजन के समय, ठीक, क्या केंद्रक के डिवीजन के समय या सेल डिवीजन के समय जब कैरियोकाइनेसिस होता है, क्या होता है, कैरियोकाइनेसिस होता है, तो कैरियोकाइनेसिस के अंदर के पहले प्रोसेस में इंटरफेज होता है, यानी पूर्वावस्था होता है। तो पूर्वावस्था में हमारा जो क्रोमेटिन होता है वो एक फाइन स्ट्रक्चर्स फिलामेंट, यानी फाइन फिलामेंट्स के फॉर्म में, यानी महीन महीन तंतु के रूप में दिखाई दे सकता है या दिखाई देता है। ये लाइन आपको क्लियर हो जाएगा। नंबर टू कह रहा है कि द फाइबर इलाइन, यहाँ पे cross sections, cross by cross की बात कर रहा है, गिवन द क्या कर रहा है, appearance of, of a diffuse network. ठीक, डिफ्यूज नेटवर्क का मतलब समझ रहे बेटा? Okay, I am ready. Okay, ध्यान देना, यहां से बात कर रहा है, कह रहा है कि जो फाइबर्स क्रॉस क्रॉस होते हैं, यानी जितने भी फाइबर्स हमारे न्यूक्लियस में होते हैं वो एक दूसरे को क्रॉस बाय क्रॉस यानी क्रॉस सेक्शन दिखाते हैं। जैसे इतना बड़ा यदि बेटा न्यूक्लियस होगा तो इसमें जो फाइबर होंगे वो एक दूसरे को क्या करते हैं, क्रॉस करते हुए दिखाई देते हैं। वही बोल रहा है कि जो फाइबर्स होते हैं, फाइबर लाइंस होती हैं, वो क्रॉस क्रॉस होते हैं। क्या होते हैं, वो क्रॉस क्रॉस होते हैं। और यही क्रॉस क्रॉस जो नेटवर्क हो, मतलब स्ट्रक्चर्स होता है, वो आगे चल के एक नेटवर्क बनाता है, एक नेट बनाता है, जिसको जालनुमा संरचना कहते हैं। क्या कहते हैं, जालनुमा संरचना कहते हैं। तो ये बात आप याद रखिएगा कि जो, अ, जितने भी हमारे फाइबर्स होते हैं वो line by line cross line दिखाते हैं, एक दूसरे को ऊपर आते हैं और ये आगे चल के बना लेते हैं क्या, एक नेटवर्क बनाते हैं। क्या बनाते हैं, नेटवर्क बनाते हैं। और इसी नेटवर्क को क्या, ये जो नेटवर्क होता है, ये नेटवर्क कहाँ पाया जाता है, हमारे न्यूक्लियस में पाया जाता है। क्या, हमारे न्यूक्लियस में पाया जाता है। और इसे हम लोग क्या बोलते हैं, क्रोमेटिन रेटिकुलम बोलते हैं। क्या बोलते हैं, क्रोमेटिन रेटिकुलम या क्रोमेटिन जालिका भी कहा जाता है। क्या बोला जाता है, क्रोमेटिन जालिका।
तो यहां से बेटा क्या, यहां से एक चीज मेरा याद रखना आप, क्या कि क्रोमेटिन रेटिकुलम किसको बोलते हैं, ये आईएमपी भी पूछ सकता है इंपॉर्टेंट में, या एमसीक्यू के सिलेबस में आपसे पूछा जा सकता है कि व्हाट इज क्रोमेटिन नेटवर्क। तो आप बताइएगा कि जब chromatin fibres cross by cross nucleus में रिप्रेजेंट होते हैं तो एक नेटवर्क लाइक स्ट्रक्चर्स का फॉर्मेशन करते हैं और यही network like structures chromatin reticulum कहलाता है। ओके बेटा, क्लियर हो जाएगा। सर फाइबर क्या है? फाइबर का मतलब होता है फाइबर एक टाइप्स के प्रोटीन्स होते हैं, मतलब महीन पतले धागे नुमा संरचना को फाइबर कहा जाता है। जैसे कपड़े के फाइबर होते हैं तो महीन धागे नुमा जो संरचना होते हैं, क्या महीन धागे नुमा जो संरचना होते हैं हम उसे फाइबर का नाम देते हैं। क्या हम उसे फाइबर का नाम देते हैं। ये चीज आप याद रखिएगा। जितने बच्चे अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हैं वो वीडियो को लाइक कर दे बेटा। जितने बच्चे वीडियो को लाइक नहीं किए हैं सारे बच्चे वीडियो को लाइक कर देंगे, आपको कहना ना पड़े। और अपने अपने ग्रुप में बता दो। आज तेरह चौदह लोग हैं और कहाँ गए सब, किसी का पता ही नहीं चल रहा है। अधिक से अधिक बच्चों को लेके आओ ताकि बॉटनी की क्लास चलेगी बेटा, तो पढ़ाने में मजा आना चाहिए। ठीक, अभी देखो ये दोनों क्लियर है ना पॉइंट्स, नंबर वन और नंबर टू दोनों क्लियर हो गया है। यस सर। आगे करा the chromatin occupied most of the nucleus, यानी जो क्रोमेटिन होते हैं, क्या होते हैं बेटा, जो क्रोमेटिन होते हैं वो लगभग लगभग पूरी तरीके से न्यूक्लियस को घेरे रखते हैं। तो ध्यान देना कि जो हमारे पास क्रोमेटिन होते हैं वो पूरी तरीके से क्या होते हैं, न्यूक्लियस को घेरे रखते हैं। द क्रोमेटिन फाइबर्स और सिंपली क्या हुआ, जो क्रोमेटिन फाइबर्स होते हैं वो सिंपल फॉर्म में, क्या क्रोमेटिन फाइबर्स को सिंपल फॉर्म में हम लोग यहाँ पे गुणसूत्र का नाम दे देते हैं। क्या बोलते हैं, गुणसूत्र का नाम देते हैं। और यही क्रोमेटिन अलग होकर, क्या यही क्रोमेटिन अपने नेटवर्क को अलग करने के बाद बनाते हैं हमारे आ, कह सकते हो कि इंफॉर्मेशनल जो क्या इंफॉर्मेशनल मटेरियल होते हैं जिसको गुणसूत्र बोलते हैं, क्रोमोसोम बोलते हैं, उसका फॉर्मेशन करते हैं। तो आपको एक चीज बेटा इसी जगह से याद होना चाहिए कि जो हमारे क्रोमेटिन होते हैं आगे चल के यही क्रोमेटिन हमारे बॉडी में क्रोमोसोम के फॉर्मेशन को आ, कह सकते हो या फॉर्मेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो आपको ये बात मेरी याद होनी चाहिए कि क्रोमेटिन ही आगे चल के क्रोमोसोम के बनने की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो यही क्रोमोसोम क्रोमेटिन ही लेते हैं। ये चीज याद है। धीरे धीरे जैसे जैसे वो एक्सटेंड करते हैं, क्या एक्सटेंड करते हैं, वैसे वैसे वो क्रोमोसोम का निर्माण कर लेते हैं। बात करते हैं सिंगल क्रोमोसोम की, तो बोल रहा है एक क्रोमोटी क्रोमेटिन, क्या एक क्रोमेटिन फाइबर्स इज नॉर्मली, क्या नॉर्मली की बात कर रहा है, नॉर्मली अबाउट हंड्रेड एंगस्ट्रॉम, क्या हंड्रेड एंगस्ट्रॉम डायमीटर, यानी जो क्रोमेटिन होते हैं, क्या होते हैं बेटा, जो क्रोमेटिन होते हैं वो लगभग लगभग बता दूं आपको हंड्रेड नाइंटी से लेकर हंड्रेड एंगस्ट्रॉम होते हैं। हंड्रेड एंगस्ट्रॉम का मतलब समझ रहे हो, टेन हंड्रेड इंटू टेन के पावर माइनस टेन मीटर, ठीक, इसी को बोलते हैं हंड्रेड एंगस्ट्रॉम। क्या बोलते हैं इसको, हंड्रेड एंगस्ट्रॉम का नाम इसको देते हैं, ठीक। आगे बोल रहा है कि ये fibre thicker than hundred angstrom appears to be coiled और फोल्डेड, ठीक, यानी कहने का मतलब है कि जब ये पूरी तरीके से कोलाइड हो जाते हैं, यानी क्वाल के रूप में, क्या कोलाइड के रूप में होते हैं, फोल्ड कर लेते हैं, तब भी ये पूरी तरीके से आपको पतले से प्रोटीन की मात्रा जैसे, यानी प्रोटीन के पतले से वायर जैसे हंड्रेड एंगस्ट्रॉम के लेयर के साथ नजर आते हैं। क्या हंड्रेड एंगस्ट्रॉम के लेयर के साथ नजर आते हैं। हम आगे बात कर लेते हैं इसी पॉइंट्स में। तो धीरे धीरे जैसे जैसे हम देखते हैं कि ये पूरा का पूरा जो पूरी हमारी क्या बनी होती है, क्रोमेटिन बनी होती है, वो प्रोटीन की बनी होती है। क्या होती है, प्रोटीन की बनी होती है। ये चीज आप याद रखिएगा। लेकिन जैसे जैसे ह्यूमन में, क्या जैसे जैसे ह्यूमन में सेल डिवीजन स्टार्ट होता है तो इंटरफेज के अंदर हमारे जो क्रोमेटिन होते हैं वो काफी पतले होते हैं, लेकिन इंटरफेज के बाद जो मेटाफेज आता है, मेटाफेज में पूरा का पूरा जो क्रोमेटिन होती है उनके जो आ, कह सकते हो कि बेटा डायमीटर होता है वो धीरे धीरे इंक्रीज करने लगता है और वो धीरे धीरे मोटा होने लगते हैं। क्या मोटा होने लगते हैं, ये चीज आप याद रखिएगा, ठीक। आगे बोलता है कि क्रोमेटिन फाइबर्स ट्रॉपिकली अपेयर्स, ठीक, लगभग लगभग जो हमारे पास क्रोमेटिन फाइबर्स होते हैं, हम क्रोमेटिन की बात किए थे अभी, अभी हम बात करें क्रोमेटिन फाइबर्स का कि क्रोमेटिन फाइबर्स की जो मैक्सिमम लेंथ होती है वो कितनी हो सकती है, सॉरी मैक्सिमम डायमीटर कितनी हो सकती है बेटा, लगभग लगभग 250 एंगस्ट्रॉम। कितनी बेटा, 250 एंगस्ट्रॉम हमारे क्रोमेटिन फाइबर्स की पूरी डायमीटर देखने के लिए मिल सकती है आपको। संदीप गुड इवनिंग बेटा। सर केमिस्ट्री का क्लास कब से चलेगा? बेटा सोच रहे हैं कि केमिस्ट्री का क्लास मंडे वनडे से चलाया जाए, लेकिन बच्चे थोड़ा सा कम आ रहे हैं, पता नहीं कहाँ है, नहीं आ रहा है।
नहीं आ रहे, पता नहीं कहाँ रहते हैं, समझ ही नहीं आता। तो धीरे धीरे बच्चों को बुला के लाओ। हमने बोला था कि हंड्रेड लोग आ जाएंगे तो क्लास शुरू कर देंगे, लेकिन हंड्रेड तो छोड़ो, अभी आ, मुश्किल से बीस बाईस लोग होते हैं, कभी आते हैं कभी नहीं आते हैं, समझ नहीं आता कि उनको क्लास दिया जाए कि नहीं दिया जाए। ठीक बेटा चालू कर दीजिए, बहुत सारा इसमें मटेरियल इन्वेस्ट होता है, क्लास चालू करने की बात नहीं है। 40 मिनट पढ़ाने के साथ साथ पूरी स्टूडियो को रन कराना पड़ता है, और पूरा स्टूडियो 40 मिनट रन होता है तो घंटों मतलब लगभग 100 में, ठीक 100 में से ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी का बिल भी आता है। ठीक, इसलिए बोल रहा हूँ कि बच्चे आते हैं तो पढ़ाने में मज़ा आता है, इसलिए अधिक से अधिक स्टूडेंट को आप बोलो कि और वीडियो को शेयर करते रहो ताकि अधिक से अधिक स्टूडेंट आ सके। ठीक, ये चीज आप याद रखिएगा। ठीक, जैसे जैसे बोलते हैं क्या कि जैसे ड्यूरिंग सेल डिवीजन, यानी जैसे जैसे सेल डिवीजन होता है वैसे वैसे जो क्रोमेटिन फाइबर्स होते हैं वो आपस में टाइटली क्लोनिंग करते हैं। क्या करते हैं? टाइटली क्लोनिंग करते हैं। और क्लोनिंग करने के बाद वो छोटे से, यानी कैसे होते हैं, फॉर्म शॉर्ट हो जाते हैं, मोटे हो जाते हैं, रॉड लाइक हो जाते हैं, और इनके बॉडी को हम लोग क्रोमेसिन क्या बोलते हैं, क्रोमोसोम बोलते हैं। तो ध्यान देना बेटा, ये मेरी लाइन स्पेशली आपके लिए है कि जैसे जैसे सेल डिवीजन होगा, हमारे इंटरफेज के बाद मेटाफेज आएगा, वैसे वैसे जो क्रोमेटिन होते हैं वो क्या हो जाते हैं, वो कोलाइडी फॉर्म में हो जाते हैं। क्या होते हैं? कोलाइडी फॉर्म में हो जाते हैं। और कोलाइडी फॉर्म में होने के बाद ये टाइट क्लोनिंग कर लेते हैं। क्या? टाइट क्लोनिंग करते हैं। और टाइट क्लोनिंग करने के बाद ये शॉर्ट छोटे हो जाते हैं, और छोटे होने के बाद काफी मोटे भी हो जाते हैं, रॉड लाइक हो जाते हैं, और इनसे बनने वाले संरचना को हम लोग क्रोमोसोम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? क्रोमोसोम बोलते हैं। ये चीज आप याद रखिएगा। हो गया क्लियर सभी को? ये पॉइंट क्लियर है सभी बच्चों को? स्क्रीनशॉट कर लो बेटा, जो लोग लेट आए हैं वीडियो को वापस करके लास्ट में वो देख लेंगे, लेकिन आप अभी पूरे क्लास को स्क्रीनशॉट कर लो। अभी आप पूरे क्लास को स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे बढ़ते हैं। सर BSc 1st year के लिए है बेटा, ये BSc 1st year का ही क्लास है वंदना।
हो गया। ये BSc 1st year के लिए ही क्लास है वंदना। आगे बात करते हैं, अगला कह रहा है कि ओपन स्टैनिंग की बात कर रहा है। क्या बात कर रहा है? ओपन स्टैनिंग की बात कर रहा है कि जैसे जैसे हम लोग देखते हैं, ठीक, open staining, this diffuse network of chromatin material so light stain is dark staining area. यानी कहने का मतलब क्या है कि धुंधला होने पे, क्या धुंधला होने पे जो क्रोमेटिन होता है वो धीरे धीरे हल्का सा दाग दिखाता है और कुछ भाग इसके गहरे होते हैं। हमको इसी यानी क्रोमेटिन जो होते हैं बेटा वो टू टाइप्स के होते हैं। क्या होते हैं? जो क्रोमेटिन होते हैं वो टू टाइप्स के होते हैं, एक होता है होमोक्रोमेटिन और एक होता है हेटेरोक्रोमेटिन। आप ये चीज याद रखिएगा, यहां से एक बात आप याद रखिएगा कि जो क्रोमेटिन होते हैं वो टू टाइप्स के होते हैं। कितने होते हैं बेटा? जो क्रोमेटिन होते हैं वो टू टाइप्स के होते हैं, ठीक। जैसे जैसे हम लोग यहाँ पे स्टैनिंग करते हैं, क्या करते हैं? स्टैनिंग करते हैं, तो हमें पता चलता है कि ये मटेरियल किस टाइप के हैं और इन मटेरियल में क्या-क्या हो रहा है। क्या ये मटेरियल किस टाइप के हैं और इस मटेरियल में क्या-क्या हो रहा है, और जो हमारे क्रोमेटिन है वो किस-किस टाइप के हैं, क्या क्रोमेटिन किस-किस टाइप के हैं और कितने फॉर्म को ये बना रहे हैं, ठीक। ये एक चीज आप याद रखिएगा जो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट भी होगा। क्या आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट भी होगा। तो सबसे पहले बात करते हैं कि जो क्रोमेटिन होते हैं बेटा, क्या होते हैं? जो क्रोमेटिन होते हैं वो टू टाइप्स के होते हैं। क्या होते हैं? क्रोमेटिन टू टाइप्स के भी होते हैं। पहली बात कर रहा है कि टाइप की बात करेंगे तो क्रोमेटिन के अंदर, क्या क्रोमेटिन के अंदर की बात करें तो यहाँ पे हमको देखने के लिए मिल जाएगा कि ये दो टाइप्स के क्रोमेटिन मिलते हैं। क्या मिलते हैं? दो टाइप्स के क्रोमेटिन मिलते हैं। हम लोग पहले टाइप्स को बोलते हैं, क्या पहले टाइप्स को बोलते हैं पेरीन्यूक्लियोलर। क्या बोलते हैं? पह, पहले टाइप्स को बोलते हैं, यानी जो क्रोमेटिन होता है ऐसे समझ लो ये पूरा हमारा न्यूक्लियस है। क्या है ये पूरा न्यूक्लियस है। न्यूक्लियस के इंटरनल पार्ट पे क्या अंदर की ओर, क्या बेटा अंदर की ओर ऐसे होगा, और एक पार्ट कर लो यहाँ पे, क्या यहाँ पे, यानी एक पार्ट भरा होता है इसमें, ये जो पहला पार्ट आपको दिखाई दे रहा है, और दूसरा भरा होता है इसमें। तो पहले पार्ट में यानी पहले में जो भरा होता है हम उसे बोलते हैं पेरीन्यूक्लियोलर। क्या बोलते हैं? पेरीन्यूक्लियोलर क्रोमेटिन। इसमें पाए जाने वाले एरिया में हम लोग बोलते हैं पेरीन्यूक्लियोलर क्रोमेटिन। ये केंद्रिका को घेरने वाला, क्या केंद्रिका को घेरने वाला क्रोमेटिन होता है। यानी हमको क्या मिलेगा बेटा, हमको मिलेगा, यहाँ पे आपको पिक्चर दिखाई दे रहा होगा, शायद ये पिक्चर तो नहीं हो पाएगा, यहां समझो ध्यान से, यदि इतना बड़ा न्यूक्लियस है, यहाँ पे हमारे पास न्यूक्लियोलस है, क्या है, ये मेरा न्यूक्लियोलस है। एक चीज ध्यान दीजिएगा, ये हमारा पूरा न्यूक्लियस है और ये पाया जा रहा है न्यूक्लियोलस। न्यूक्लियस में अंदर न्यूक्लियस में क्या होगा, यहाँ पे पाए जाएंगे हमारे न्यूक्लियोप्लाज्म। क्या होंगे बेटा, न्यूक्लियोप्लाज्म पाए जाएंगे। अब न्यूक्लियोप्लाज्म में क्या, न्यूक्लियोप्लाज्म में ये जो न्यूक्लियोलस है इसके ऊपर चारों तरफ जो हमारे पास और क्रोमेटिन मिलेंगे उसे हम लोग बोलते हैं पेरीन्यूक्लियोलर क्रोमेटिन। क्या बोलते हैं, पेरीन्यूक्लियोलर क्रोमेटिन। तो ध्यान दीजिएगा, आपसे कभी पूछा जाए तो बताइएगा कि पेरीन्यूक्लियोलर प्रोटीन उन प्रोटीन्स को कहा जाता है, क्या, पेरीन्यूक्लियोलर प्रोटीन उन प्रोटीन को, सॉरी, पेरीन्यूक्लियोलर क्रोमेटिन उन क्रोमेटिन को कहा जाता है जो न्यूक्लियोलस के चारों तरफ पाए जाते हैं। क्या, जो न्यूक्लियोलस के चारों तरफ पाए जाते हैं। ये चीज आप याद रखिएगा। क्या, ये चीज आप याद रखिएगा। पहला पॉइंट क्लियर हुआ बेटा कि न्यूक्लियोलस के चारों तरफ पाए जाने वाले और हमारे जो क्रोमेटिन होते हैं हम उन्हें क्या बोलते हैं, उन्हें पेरीन्यूक्लियोलर क्रोमेटिन बोलते हैं। एक चीज आप याद रख लेना, क्या, एक चीज आप याद रख लेना। दूसरा पॉइंट है, ठीक, दूसरा पॉइंट है हम लोग बोलते हैं इंट्रान्यूक्लियोलर क्रोमेटिन। क्या बोलते हैं, इंट्रान्यूक्लियोलर क्रोमेटिन, यानी न्यूक्लियोलस के अंदर, क्या, न्यूक्लियोलस के अंदर जो हमारे क्रोमेटिन पाए जाते हैं उन्हें हम लोग इंट्रान्यूक्लियोलर क्रोमेटिन कहते हैं। तो याद रखिएगा दोनों में। ओके शुभम, सारे बच्चे कोशिश करो बेटा लाइव क्लास में अधिक लाएंगे तो काफी अच्छा होगा, सपोर्ट होगा, साथ साथ पढ़ाने में भी मजा आएगा। ठीक, एक चीज ध्यान देना, हो गया क्लियर। ये जो रेड वाला सिंबल दिखाई दे रहा है, ठीक, पहला पॉइंट्स और दूसरा पॉइंट्स, क्या, पहला पॉइंट्स और दूसरा पॉइंट्स, ये चीज आप याद रखिएगा। ठीक, याद रहेगा ना। ठीक, इनको बोलते हैं हम लोग पेरीफॉर्म। क्या बोलते हैं इसको, पेरीफॉर्म, और इसको बोलते हैं इंट्राफॉर्म। क्या, इंट्राफॉर्म। तो आपको याद रहेगा न्यूक्लियोलस के चारों तरफ पाए जाने वाले क्रोमेटिन को पेरीन्यूक्लियोलर क्रोमेटिन, न्यूक्लियोलस के अंदर पाए जाने वाले क्रोमेटिन को इंट्रान्यूक्लियोलर क्रोमेटिन कहते हैं। ओके क्लियर हो गया, ओके क्लियर हो गया बेटा। ये टू टाइप्स के क्रोमेटिन होते हैं, ये आप याद रखिएगा। क्या, ये आप याद रखिएगा, आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है, आपके लिए ये काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है। कोई दिक्कत हो तो पूछ लो, कोई दिक्कत हो तो आप अभी पूछ लो, आपके लिए अभी टाइम है, अच्छे से बता देंगे।
हो गया? कोई प्रॉब्लम किसी को? किसी को कोई प्रॉब्लम? बोलते रहो बोलते रहो। इन दोनों में कोई प्रॉब्लम बेटा? पेरिन और न्यूक्लियोलर क्रोमेटिन और इंट्रा न्यूक्लियोलर क्रोमेटिन दोनों क्लियर हो जाएगा सभी को। सर अनकोलाइड मतलब होता है फैला हुआ, अनकोलाइड मतलब होता है फैला हुआ, कोलाइड मतलब होता है जुड़ा हुआ साथ में, ठीक। आप समझना, हेडिंग डाल लो आप हेटेरोक्रोमेटिन, यानी यहाँ पे क्या देखिएगा, जो क्रोमेटिन होते हैं वो टू टाइप्स के होते हैं। क्या होते हैं? जो क्रोमेटिन होते हैं वो टू टाइप्स के होते हैं। एक होता है आपका हेटेरोक्रोमेटिन और एक होता है आपका यूक्रोमेटिन। क्या? एक होता है हेटेरोक्रोमेटिन और एक होता है यूक्रोमेटिन। तो हेडिंग डाल लो type of chromosome, sorry chromatin. फिर आगे पढ़ते हैं, इसके बारे में आपको क्लियर हो जाएगा, लेकिन अभी हम आपको बता दें, अभी बीच में है तो इसको याद रख लो। टाइप ऑफ क्रोमेटिन याद रहेगा। तो ध्यान देना बेटा, टाइप ऑफ क्रोमेटिन की बात करेंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा, हेटेरो और यूक्रोमेटिन। क्या हेटेरो की बात करेंगे तो आप ऐसे बनाना, देखो ऐसे बना लो और इधर लिख लो हेटेरो, क्या हेटेरोक्रोमेटिन, और इधर लिख लो क्या यूक्रोमेटिन। क्या यूक्रोमेटिन की बात कर रहे हैं, तो हेटेरोक्रोमेटिन और यूक्रोमेटिन को आप डाल सकते हो। समझ में आया कैसे बोल रहा हूं? नहीं समझ में आया? एक लाइन ध्यान देना, आप ऐसे बनाओ, ऐसे एक टेबल बनाओ, क्या ऐसे एक टेबल बनाओ और यहां पे लिख लो, यहां पे हेटेरो, हेटेरोक्रोमेटिन, ठीक, और यहां लिख लो इस साइड आप लिख लो यूक्रोमेटिन, क्या यूक्रोमेटिन हो गया हेटेरोक्रोमेटिन और यूक्रोमेटिन, ठीक। इसमें पहला पॉइंट लिख लो, हेटेरोक्रोमेटिन में पहला पॉइंट लिखो बेटा, मेरे पास जगह नहीं, पीपीटी मैं खुद ही लिख देता। हेटेरोक्रोमेटिन में पहला पॉइंट लिख लो, इनकी जो लेंथ होती है बेटा वो 250 एंगस्ट्राम होती है। कितनी होती है बेटा? 250 एंगस्ट्राम की इनकी डायमीटर होती है। कितनी होती है? 250 एंगस्ट्राम की डायमीटर होती है। जबकि जो यूक्रोमेटिन होते हैं इनका 30 से लेकर 80 एंगस्ट्राम की डायमीटर देखने को मिलती है। कितनी? टू, 250 एंगस्ट्राम हेटेरोक्रोमेटिन की डायमीटर होती है, मतलब ये मोटे होते हैं। कितने होते हैं सर? ये क्या होते हैं? ये काफी पतले होते हैं। और जो यूक्रोमेटिन होते हैं वो काफी मोटे होते हैं। कितने? 30 एंगस्ट्राम से लेकर 80 एंगस्ट्राम के बीच देखने के लिए मिलेंगे। नंबर 2 कर लो इसी में, हेटेरोक्रोमेटिन में नंबर 2 करो, ठीक। लिखना कि क्रोमोसोम्स के घने भाग में स्थित होते हैं, यानी गुणसूत्र के घने भाग में स्थित होते हैं, यानी जहां पे हायर डेंसिटी होता है, यानी कह सकते हो कि हेटेरोक्रोमेटिन वहां पाए जाते हैं जहां पे नंबर ऑफ क्रोमोसोम ज्यादा होते हैं। क्या होते हैं? नंबर ऑफ क्रोमोसोम ज्यादा होते हैं। और इनको लिखना है यूक्रोमेटिन हमारे न्यूक्लियोप्लाज्म में, क्या न्यूक्लियोप्लाज्म में डिस्ट्रीब्यूट होते हैं। ठीक, ये हमारे पाए जाएंगे क्रोमोसोम के पास में और ये बिखरे होते हैं कहाँ पे? हमारे न्यूक्लियोप्लाज्म के अंदर। ठीक, कौन? हमारा यूक्रोमेटिन। ये चीज आप याद रखिएगा। ठीक, क्लियर हो जाएगा। नंबर थर्ड करिएगा बेटा, नंबर थर्ड करिएगा। ठीक, नंबर थर्ड करिएगा। बात करेंगे इंटरफेज के बेसिस पे। किसके बात करेंगे हम लोग? बात करेंगे इंटरफेज पे। एक लाइन याद रखना, किसकी बात कर रहे हैं हम लोग? बात कर रहे हैं इंटरफेज पे, यानी जब हमारे पास इंटरफेज होगा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है, आप याद रखिएगा कि जब मेरे पास इंटरफेज होगा तो इंटरफेज में जो हेटेरोक्रोमेटिन होते हैं वो कैसे दिखाई देते हैं? वो हमारे पास स्पेशली डार्क कलर होते हैं। कैसे होते हैं बेटा? इंटरफेज के अंदर, यानी सेल डिवीजन के ड्यूरिंग में, यानी जब सेल डिवीजन होता है, क्या जब सेल डिवीजन होता है तो सेल डिवीजन के समय जब हमारे पास, जिसको हम लोग बोलते हैं पहले फेज को पूर्वावस्था बोलते हैं, और पूर्वावस्था में क्या बोलते हैं? इंटरफेज होता है। और इंटरफेज को हम लोग बोलते हैं कि इंटरफेज में हेटेरोक्रोमेटिन जो पाया जाता है वो कैसा होता है? वो डार्क होता है। कैसा होता है बेटा? वो डार्क होता है। मैं इधर तो, तो उल्टा हो गया, इधर लिखो, वो कैसे होंगे? वो हमारे स्ट्रक्चर्स में दिखेंगे डार्क कलर। कैसे? डार्क कलर होते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, हेटेरोक्रोमेटिन डार्क कलर होते हैं, जबकि जो यूक्रोमेटिन होते हैं वो कैसे होते हैं? लाइट कलर होते हैं। कैसे होते हैं बेटा? वो हमारे लाइट कलर यानी हल्के रंग के होते हैं। तो कभी भी लैब में, मेरी बात याद रखना, कभी भी लैब में जाना, यदि किसी भी न्यूक्लियस से हमारे क्रोमेटिन को अलग किया जाता है, यदि आप उनकी स्टैनिंग करोगे, क्या करोगे उनको? स्टैनिंग करोगे, यानी उनको रंगोगे, उनको आप अभिरंजित करोगे, तो हमारे जो यूक्रोमेटिन होंगे वो हल्के कलर के दिखाई देंगे, और जो हमारे हेटेरोक्रोमेटिन होंगे वो डार्क कलर के दिखाई देंगे। कैसे दिखाई देंगे? डार्क कलर के दिखाई देंगे। सर एमएससी को, सर एमएससी सेमेस्टर तो पढ़ाते हैं। हाँ रीता कुमारी, एमएससी सेमेस्टर आठ बजे से क्लास चलेगा। ठीक, तो दोनों पॉइंट क्लियर हो गया बेटा? दोनों पॉइंट क्लियर है सभी को? यस नो?
ओके, लास्ट नंबर फोर कर लीजिएगा। नंबर फोर बेसिस पे बात रखना कि जो हेटेरोक्रोमेटिन होते हैं, क्या जो हेटेरोक्रोमेटिन होते हैं वो जेनेटिक बेसिस पे देखा जाए, यानी हेरिडिटी के बेसिस पे देखा जाएगा तो हेरिडिटी के अनुसार जो हेटेरोक्रोमेटिन होते हैं वो अनयूजुअल होते हैं, यानी आनुवंशिक लक्षणों के लिए हेटेरोक्रोमेटिन पार्टिसिपेट नहीं करते हैं। ये चीज आप याद रखिएगा। क्या आनुवंशिक लक्षणों के लिए हेटेरोक्रोमेटिन का कोई काम नहीं होता है, लेकिन आनुवंशिक लक्षणों में हमारे पास जो यूक्रोमेटिन होते हैं वो पूरी तरीके से काम करते हैं। ओके, क्लियर है? तो ध्यान दीजिएगा, ये चार पॉइंट आपके लिए है। हेटेरोक्रोमेटिन जेनेटिक लक्षणों के लिए यानी आनुवंशिकता के लिए, पीढ़ी दर पीढ़ी सूचनाओं को क्लियर करने के लिए ये नॉन इंपॉर्टेंट होते हैं, जबकि हमारे जो यूक्रोमेटिन होते हैं वो इंपॉर्टेंट होते हैं। ये चार डिफरेंट मैंने आपके साथ क्लियर किया है। क्या ये चार डिफरेंट मैंने आपके साथ क्लियर किया है जो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट होगा। क्या होगा बेटा? जो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट होगा, तो नोट कर लीजिएगा इसको, फिर आगे चलते हैं। आपको ये क्लियर हो गया होगा, तो ध्यान दीजिएगा, जो लाइट कलर होता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं? उसे बोलते हैं यूक्रोमेटिन। क्या बोलते हैं? यूक्रोमेटिन। और जो डार्क कलर होता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं? उसे हम लोग बोलते हैं हेटेरोक्रोमेटिन। क्या? हेटेरोक्रोमेटिन। याद रहेगा सभी को। नंबर अगला, नंबर अगला कह रहा है बेटा, यहाँ पे अगले के फॉर्म में बात करें तो अगला फॉर्म यहाँ पे हमारे पास कह रहा है कि आफ्टर सेल डिवीजन, यानी जब सेल डिवीजन हो जाता है, क्या जब सेल डिवीजन हो जाता है तब क्या होता है, इनकी बात करेंगे। सेल डिवीजन को खत्म होने के बाद या कोशिका विभाजन के बाद जो गुणसूत्र होते हैं, क्या होते हैं, जो गुणसूत्र होते हैं वो वापस से, यानी सेल डिवीजन जैसे ही खत्म होता है, कह रहा ना after cell division the chromosome change back into the chromatin fibres. और जैसे ही सेल डिवीजन खत्म होगा उसके बाद वैसे ही वो क्या करते हैं, क्रोमोसोम बदल जाता है किसमें, क्रोमेटिन फाइबर्स में। तो आप बताना बेटा, कभी भी आपसे पूछा जाएगा कि सेल डिवीजन या फिर क्रोमो, जो क्रोमेटिन होते हैं वो कब अपनी संरचना को बदलते हैं, तो याद रखिएगा। और जैसे ही सेल डिवीजन होगा, सेल डिवीजन खत्म होने के बाद, यानी सेल डिवीजन को पूरा होने के बाद जो हमारा पूरा क्रोमोसोम्स होते हैं वो डिवाइड होके, यानी सॉरी आपस में जुड़ के क्या बना लेते हैं, वहां पे आपको क्रोमेटिन फाइबर्स बनाते हैं। तो एक चीज आप याद रखिएगा कि क्रोमोसोम से क्या, क्रोमोसोम से क्रोमेटिन फाइबर कब बनेंगे, जब हमारे पास हमारा पूरा कंप्लीट सेल डिवीजन हो जाएगा तब। ये लाइन छोटी छोटी है बेटा, लेकिन इतना पावरफुल है कि हम क्या बताएं।
और ये पावरफुल इतना ही नहीं, मोस्टली पावरफुल हैं ताकि आपके नॉलेज लेवल को इंक्रीज करेंगे और आपको बताने की कोशिश करेंगे कि जहां पे आप हर एक पॉइंट्स को करने की कोशिश में अच्छा कर पाते हो। ठीक, आगे कह रहा है कि most of the chromatin fibres become uncoiled, यानी जो हमारे पास क्रोमेटिन फाइबर्स होते हैं वो अनकोलाइड होते हैं, यानी क्रोमेटिन फाइबर्स न्यूक्लियोप्लाज्म के अंदर पूरी तरीके से बिखरे पड़े होते हैं। क्या होते हैं? बिखरे पड़े होते हैं और कि, कोई किसी से अटैच नहीं होता है। ठीक, और स्टैंडर्ड, ठीक, ये धीरे धीरे क्या करते हैं, स्टैंड कर जाते हैं, फैल जाते हैं। कहाँ पे? हमारे न्यूक्लियोप्लाज्म के अंदर। तो ध्यान दीजिएगा, जैसे ही क्रोमोसोम से क्रोमेटिन फाइबर्स बनेंगे, क्रोमेटिन फाइबर्स बनने के बाद पूरा का पूरा जो हमारा क्रोमेटिन फाइबर्स है वो न्यूक्लियोप्लाज्म के अंदर क्या हो जाएगा, और फैल जाएगा, अनकोलाइड फॉर्म में हो जाएगा। क्लियर सभी को? Mahendra Mishra BSc 1st year का क्लास चल रहा है बेटा ये। ठीक, अगली बात कर रहे हैं, कह रहा है कि this, uh, represent is the, uh, euchromatin, यानी जो यूक्रोमेटिन होते हैं, हमने इसके बारे में बात किया अभी। जो यूक्रोमेटिन होते हैं हम उन्हें ट्रू क्रोमेटिन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ट्रू क्रोमेटिन बोलते हैं ऑफ द इंटरफेज न्यूक्लियस, यानी सेल डिवीजन के दौरान, क्या सेल डिवीजन के दौरान जो मटेरियल जनरेशन टू जनरेशन जाता है, क्या जो मटेरियल जनरेशन टू जनरेशन जाता है, यानी इंफॉर्मेशन मटेरियल के रूप में या इंफॉर्मेशन और मेथडो-, मेथडोलॉजी जो है, मेथड्स हैं, उनके दौरान देखा जाए तो हम लोग केवल यूक्रोमेटिन को ही, किसको? यूक्रोमेटिन को ही इंटरफेस के अंदर न्यूक्लियस में पाते हैं। हमने अभी डिफरेंट किया तो उसमें यही बताया कि आनुवंशिक लक्षणों के बेसिस पे, हेरिडिटी के बेसिस पे, ठीक, क्या होता है, यूक्रोमेटिन ही ट्रू क्रोमेटिन होता है और हेटेरोक्रोमेटिन कभी भी पार्टिसिपेट नहीं करता है। क्या? हेटेरोक्रोमेटिन कभी भी पार्टिसिपेट नहीं करता है। किसके बेसिस पे? आनुवंशिक लक्षणों के बेसिस पे। ठीक बेटा, हाँ, concept, knowledge concept. Good evening sir, good evening बेटा सभी का, बधाई हो आप आए हैं। आज हमारे पुराने बच्चे पता नहीं कहाँ हैं और धीरे धीरे आएंगे। सब लोग आओ, शाम को सात से सात बज के पंद्रह मिनट तक हम लोग कंप्लीट करेंगे। आगे कह रहा है कि they are standing out lightly, यानी यदि इनके रंग की बात करें तो ये काफी हल्के कलर के होते हैं। द टर्म हेटेरोक्रोमेटिन, ठीक, इज अप्लाइड, क्या applied to those, uh, chromosomal region that stand darker, यानी हमारे पास कैसे होते हैं, यदि हेटेरोक्रोमेटिन की बात करेंगे तो ये हमारे न्यूक्लियस के अंदर डार्क लाइट के रूप में दिखाई देंगे, जो मैंने अभी बात किया था यहाँ पे भी। ठीक, आगे बात कर रहा है दे रिमाइन कोलाइड, यानी हम फिर से आपकी बात करेंगे, आपको उसी जगह ले जाएंगे कि हमारे पास पूरी तरीके से बात करेंगे यहाँ पे कि जितने भी हमारे फाइबर्स होते हैं या क्रोमेटिन फाइबर्स होते हैं वो इंटरफेज के समय, क्या इंटरफेज के समय पूरी तरीके से, यानी इंटरफेज के बाद पूरी तरीके से कोलाइड फॉर्म में देखने के लिए मिल जाएंगे। क्या कोलाइड फॉर्म में देखने के लिए मिल जाएंगे। और यहाँ पे देखा जाएगा कि जो हेटेरोक्रोमेटिन होते हैं वो रिप्रेजेंट होते हैं। यहाँ पे देखते हैं कि, कि मेन पॉइंट देखना, जो हेटेरोक्रोमेटिन होते हैं वो अनएक्टिव पार्ट्स होते हैं। क्या होते हैं? अनएक्टिव पार्ट्स ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं। तो आपसे कभी पूछे कि क्रोमोसोम के दो पार्ट का नाम बताइए, तो आप बता देंगे कि क्रोमोसोम के दो पार्ट होते हैं, एक एक्टिव पार्ट्स और एक यहाँ पे नॉन एक्टिव पार्ट। तो नॉन एक्टिव या इनएक्टिव पार्ट, जो इनएक्टिव पार्ट्स होता है वो उसको हेटेरोक्रोमेटिन बोलते हैं, और जो हमारे पास एक्टिव पार्ट्स होता है हम उसे यूक्रोमेटिन का नाम देते हैं। तो क्लियर रहेगा। जो बच्चे आए हैं देर से वो वीडियो को लाइक जो जरूर कर देंगे, सारे बच्चों वीडियो को लाइक करते रहना, ठीक। आगे क्या कह रहा है कि इट कंटेन्स लेस डीएनए और मोर आरएनए देन यूक्रोमेटिन, यानी जो हेटेरोक्रोमेटिन होते हैं उनके अंदर डीएनए और आरएनए देखने के लिए नहीं मिलता, और मिलता भी होगा तो काफी कम होता है। कैसा होता है? इनके अंदर डीएनए और आरएनए की मात्रा काफी कम देखने के लिए मिलती है। किसके अपेक्षा? हमारे यूक्रोमेटिन के अपेक्षा, ठीक। आगे बात करेंगे तो ये हमारे पास the few mutation occurs in the region, यानी ये किस लिए होते हैं? ये केवल म्यूटेशन रीजन को कंप्लीट करते हैं। क्या हमारे पास इनमें कुछ एरिया के अंदर क्या होता है? म्यूटेशन होता है, इसको हिंदी में कहते हैं उत्परिवर्तन होना। और इमीडिएटली न्यूक्लियस के अंदर क्रोमेटिन जो होता है उसमें चेंज आने को हम लोग म्यूटेशन बोलते हैं। इसके वजह से जेनेटिक लक्षण में परिवर्तन होता है। क्या होता है? जेनेटिक लक्षण में परिवर्तन होता है, ठीक। आगे बात कर लो बेटा, ठीक, आगे बात कर लो। यहाँ पे कह रहा है कि आ, यहाँ पे लेटर नो मोर यानी यहाँ पे क्या देखा जाएगा, यहाँ पे हमारे पास क्या, यहाँ पे हमारे पास किसी भी टाइप का, यानी किसी भी टाइप का एमआरएनए का सिंथेसिस नहीं होता है, यानी मैसेंजर आरएनए किसी टाइप का सिंथेसिस नहीं होता है, इसीलिए ये हेरिडिटी में पार्टिसिपेट नहीं करता है। कभी पूछे कि बेटा ये या जो हेटेरोक्रोमेटिन होता है वो आनुवंशिकता में, यानी जो हेरिडिटी होता है हेरिडिटी में ये पार्टिसिपेट नहीं करता है, क्यों? तो आप बता देना कि इसके अंदर जो एमआरएनए होता है उसका सिंथेसिस नहीं होता है। तो आपको पता होना चाहिए कि जो एमआरएनए का सिंथेसिस नहीं होगा तो वो आगे मैसेज को ट्रांसफर पीढ़ी दर पीढ़ी नहीं कर पाएगा, ठीक।
आगे बोल रहा है कि most of the DNA in heterochromatin is the higher represent DNA is never in the very transcripted. यानी कहने का मतलब क्या है कि हम यदि डीएनए की बात करते हैं, क्या बात करते हैं, यदि हम डीएनए की बात करते हैं तो हेटेरोक्रोमेटिन के अंदर क्या, हेटेरोक्रोमेटिन में आ, जो अधिकांश डीएनए होते हैं, क्या होते हैं, अधिकांश डीएनए होते हैं वो बहुत कम मात्रा में देखने के लिए मिल जाते हैं। क्या, बहुत कम मात्रा में देखने के लिए मिल जाते हैं। यदि हम बात करते हैं हेटेरोक्रोमेटिन के टाइप्स के, तो जो हेटेरोक्रोमेटिन होते हैं वो टू टाइप्स के होते हैं। क्या होते हैं, टू टाइप्स के होते हैं। तो हम बात करेंगे हेटेरोक्रोमेटिन के टाइप्स के बारे में। तो हेटेरोक्रोमेटिन के टाइप्स के बारे में बात करें तो यहाँ पे दो टाइप्स होते हैं। पहला होता है हमारे पास कॉन्स्टिट्यूटी और की बात कर रहा है, यानी संवैधानिक और हमारे पास असंवैधानिक। क्या, संवैधानिक और असंवैधानिक की बात कर रहा है, यानी हम मानेंगे यहाँ से कैसे होते हैं संवैधानिक और कैसे होते हैं असंवैधानिक, इनके बारे में। और लेकिन बता दूं ये बीएससी का तो है नहीं, ये पता नहीं कौन हाँ, बना दिया है। आप इसको ना नोट करो, ये आपके लिए नहीं है बेटा, आप उतना ही नोट करना है, ये आपके लिए नहीं है, ये एमएससी के सिलेबस में है। आप इसको पढ़ोगे बेखा फालतू का लोड बढ़ेगा आपका। सर नेटवर्क प्रॉब्लम हो रहा है, कोई नहीं, ये टॉपिक आपके लिए नहीं है, पहले ही बता रहा हूं, ठीक। क्या ये टॉपिक आपके लिए नहीं है, आप इसको नहीं पढ़िएगा, ठीक, ये आपके लिए टॉपिक नहीं है, ठीक, ये आपके लिए कोई टॉपिक नहीं है, इस चीज को ध्यान दीजिएगा ना, ठीक। ये एमएससी के सिलेबस के लिए आता है, क्या ये एमएससी के सिलेबस के लिए आता है, और ये टाइपिंग करते समय हो सकता है कि लोगों से एमएससी के लिए टाइप हो गया हो, आप इसको नहीं पढ़ो, केवल आप यहाँ तक पढ़ो जहां तक अभी ऊपर था, ठीक। अब आपके लिए ये आपका पिक्चर्स हैं, हम लोग एक बार आप पिक्चर्स का स्क्रीनशॉट ले लो ताकि क्लियर हो जाए। आप लोग पिक्चर का स्क्रीनशॉट लो ताकि ये क्लियर हो जाए। पिक्चर दिख रहा है बेटा? ये पिक्चर दिख रहा है आपको? यस नो? पिक्चर दिख रहा है? नहीं दिख रहा है? पिक्चर दिख रहा है कि नहीं? अच्छा फ्रेश नहीं है। आप बेटा जितने भी लोग हो, अच्छा दिख रहा है। अभी देखो यहाँ पे बात कर लेते हैं हम लोग छोटे से पॉइंट्स में।
कहता क्या है कि जितने भी हमारे मेथिल ग्रुप्स के नाइट्रोजनी बेस होते हैं, क्या होते हैं, नाइट्रोजनी बेसेस होते हैं, वो लोग क्या करते हैं, वो लोग नाइट्रोजनी बेसेस प्लस शुगर, क्या नाइट्रोजनी बेसेस प्लस शुगर प्लस हमारे पास फास्फेट ग्रुप मिलके बनाते हैं स्ट्रक्चर, जिसको बोलते हैं हम लोग डीएनए। क्या बोलते हैं, डीएनए बोलते हैं। और ये डीएनए आपस में कलेक्ट होता है और कलेक्ट होने के बाद जो हमारे अनएक्टिव जीन्स होते हैं उनके साथ जुड़ जाता है। और ये जुड़ ग्रुप किसके होते हैं, ये हमारे पास मिथाइल ग्रुप होते हैं। क्या होते हैं, मेथिल ग्रुप होते हैं। और ये एसिटिलेशन करते हैं, क्या करते हैं, एसिटिलेशन करते हैं। इनको बोलते हैं एपिजेनेटिक फैक्टर्स के वजह से। और ये एक्टिवेशन करने के बाद जो हमारे पास हिस्टोन प्रोटीन होता है उसके साथ वो कोलाइड हो जाते हैं। क्या होते हैं, कोलाइड हो जाते हैं। और कोलाइड होने के बाद हिस्टोन प्रोटीन आपस में ढेर सारे जुड़ जाएंगे और जुड़ने के बाद जितना भी हमारा डीएनए होता है वो इसी हिस्टोन प्रोटीन के चारों तरफ लिपट जाएगा और लिपटने के बाद हमारे क्रोमेटिन का फॉर्मेशन करेगा और ये क्रोमेटिन आगे चल के क्रोमोसोम का निर्माण करेंगे। क्या करेंगे, क्रोमोसोम का निर्माण करेंगे। ये चीज आप याद रखना। तो ये लाइन जो आपको दिखाई दे रही है इसका पिक्चर क्लियर नहीं हो रहा है तो आप मेरे Telegram Channel को ज्वाइन करो, मैं इसका पीडीएफ अभी दे देता हूं। आप इसको मेरे टेली, Telegram Channel को सब्सक्राइब कर लो बेटा। इसका मैं पीडीएफ जो नहीं क्लियर हो पाएगा उसका पीडीएफ मैं वहां पे दे दूंगा, आप देख लीजिएगा, ठीक है। आप लिखने वाले पॉइंट्स को डिटेल करिएगा, उतना डिटेल आपको पेपर के लिए नहीं आएगा। ओके बेटा, आज का ये पूरा का पूरा जो टॉपिक है वो क्लियर हो गया आपका। हमने पढ़ा यहाँ पे क्रोमेटिन के बारे में, जो बीएससी के सिलेबस में क्रोमेटिन जितना है मैंने उतना आपको पढ़ा रखा है, ठीक। यानी बीएससी के सिलेबस में जितना क्रोमेटिन आता है उतना मैंने बता रखा है। कल बात करेंगे क्रोमोसोम्स के बारे में कि क्रोमोसोम क्या है, कितने प्रकार के होते हैं, कैसे स्ट्रक्चर्स होते हैं, सबके बारे में कल के और क्लास में देखा जाएगा। तो मिलते हैं कल के क्लास में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बेटा take care, take care, bye bye and जय हिंद।